Students, this is a video lecture of class plus one physics. हमारा यूनिट चल रहा था ऑसिलेशंस, तो आज हम ऑसिलेशन में पढ़ेंगे simple harmonic motion. Simple harmonic motion क्या मोशन है जिसमें पीरियोडिक मोशन होता है। आपको पता है पीरियोडिक मोशन जो रिपीट करता है अपनी मीन पोजीशन के अलोंग जो है रिपीट करता है। जैसे सपोज कर लो यहाँ पर सपोज पार्टिकल पड़ा ओ पे, अगर मैं इसको इस लाइन के थ्रू समझाऊँ तो, तो ओ पे पड़ा है, सपोज ये इधर गया पार्टिकल ए पे, इसकी एक्सट्रीम पोजीशन होगी पेंडुलम अगर सपोज कर लो, फिर वापस आया, फिर यहाँ पर रुकेगा नहीं, फिर यहाँ पर जाएगा माइनस ए, फिर वापस आएगा, हम कहेंगे एक साइकिल कंप्लीट हो गया। तो अगर हम उसमें थोड़ा सा इनिशियल फेज दे दें तो ये पी पॉइंट, ये उसे इनिशियल फेज कहीं भी दे सकते हैं, तो उसे उसमें एक्स से डिनोट किया गया। क्लियर है। तो अगर हम बात करें इसके ऊपर फोर्स कितनी लग रही होती है, अगर हम किसी भी स्प्रिंग की बात करें, स्प्रिंग अगर मैं एग्जांपल लूँ तो फोर्स इस पर माइनस के एक्स, माइनस के का मतलब होता है कि ये जो फोर्स लग रही है रिस्टोरिंग फोर्स, मतलब जब स्प्रिंग या कोई भी पेंडुलम है अगर यहाँ से अपनी पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन जाएगा तो वापस अगर आएगा तो कोई ना कोई तो फोर्स उसे खींच रही है ना, जिसके कारण वापस आ रहा है, तो वो फोर्स है माइनस के एक्स, के इसका मतलब स्टिफनेस होता है। क्लियर है। और इसे फोर्स लॉ भी कहते हैं एस एच एम में, सिंपल harmonic motion में। क्लियर है। अगर फेज़ ज़ीरो हो, अगर फेज़ एंगल फाइव, मतलब कि अगर टाइम टी पे अगर फेज़ ज़ीरो हो तो इक्वेशन हो जाती है y equal to A sine omega T. ये से हम अभी रिजॉल्व भी करेंगे। अगर उसमें कुछ फेज़ एंगल हो, जैसे phi naught phase angle initial phase दिया हो, जैसे कहेंगे इनिशियल फेज़, तो इनिशियल फेज़ दिया हो तो हम उसमें फाई नॉट एंगल ऐड कर देते हैं। क्लियर है। तो ये दोनों इक्वेशन से आपको पता है, आप दोनों यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही हार्मोनिक फंक्शन है, साइन भी और कॉस भी। दैट्स वाई इसे हम कहते हैं सिंपल harmonic motion. अब हम सिंपल harmonic motion को एक्चुअली, अ, प्रोजेक्शन से समझते हैं इजी, क्योंकि हम जो इक्वेशंस हैं वो प्रोजे-, अगर उसकी यूनिफॉर्म सर्कुलर प्रोजेक्शन से अगर हम समझेंगे तो हमें ईजी हो जाएगा। तो हम एक सर्कल लेते हैं, रेफरेंस सर्कल, जहाँ से हम उससे समझते हैं। अब देखो, जैसे सपोज कर लो पार्टिकल इस एक्स पे पड़ा है, सपोज कर लो पार्टिकल इस एक्स पे पड़ा है और यहाँ से वो एंगुलर वेलोसिटी थीटा के साथ यहाँ पी तक पहुँच गया, सपोज कर लो, ठीक है। तो ये एंगुलर कितना उसने कवर किया, एंगुलर कर लो कवर किया थीटा, कितना एंगुलर वेलोसिटी के साथ ओमेगा, क्योंकि एंगुलर वेलोसिटी कितनी होती है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो थीटा कितना कवर किया उसने, ओमेगा इंटू टी, वही। तो ओमेगा टी क्या किया उस इतनी वेलोसिटी के साथ, सॉरी इतने डिस्प्लेसमेंट के साथ उसने ये एंगल कवर कर रहा है यहाँ पी तक पहुँचने में। अगर ये थीटा है तो कॉरस्पॉन्डिंग अगर यहाँ से मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ देखो ये अगर थीटा है तो ये भी ऑल्टरनेट थीटा होगा। ओके, तो सिंपल harmonic motion एक्चुअली में ये क्या है, कैसे दर्शाते हैं कि जैसे देखो कि यहाँ से ये पार्टिकल एक्चुअल में गया तो एक्स से पी तक है, बट हम इसकी जो ओ, मतलब कि हम इसकी जो प्रोजेक्शन देख रहे हैं, इस यहाँ पर पी पे पहुँचा है, तो इसकी प्रोजेक्शन देखने के लिए हमने यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। तो हमने देखा ये वाई डिस्टेंस, इसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई, वाई हुई। तो सपोज कर लो ये पी पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा तो इसकी डिस्प्लेसमेंट और बढ़ जाएगी। अब ठीक है, अब मैक्सिमम पहुँच गया एक्सट्रीम पोजीशन, ओके। फिर दोबारा से वापस यहाँ तक पहुँच गया पी पॉइंट, तो इसकी प्रोजेक्शन क्या हो जाएगी, यहाँ पर आ जाएगी। मतलब आप देख रहे हो अगर इसे, तो एक बार यहाँ से सेंटर से ऊपर गया, ठीक है, सिर्फ आपने एक्स, सिर्फ एक एक्सिस देखनी है, कोई भी एक्सिस देखें आप, जैसे वाई वाई डैश देखें तो वाई वाई डैश की प्रोजेक्शन देखें आप ध्यान से, तो इसकी प्रोजेक्शन वाई ऊपर गया, ठीक है, ओके, तो मैक्सिमम तक जाएगा वाई तक। फिर जब पी यहाँ पर पहुँच जाएगा आप इसकी प्रोजेक्शन देखेंगे यहाँ पर हो जाएगी, फिर यहाँ पर अगर पी की प्रोजेक्शन देखेंगे यहाँ हो जाएगी, यहाँ पर देखेंगे पी प्रोजेक्शन, फिर मीन पे आ जाएगा, मतलब जहाँ से स्टार्ट हुआ वहाँ पर गया फिर वापस आया, क्लियर है। तो उसके बाद फिर यहाँ पर अगर पी की प्रोजेक्शन देखेंगे फिर यहाँ पर आ जाएगी, तो फिर दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन पे थोड़ा सा बढ़ना स्टार्ट हुआ, फिर ये दूसरी एक्सट्रीम पे पहुँचा, फिर यहाँ देखोगे प्रोजेक्शन तो इसकी प्रोजेक्शन यहाँ आ जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी करके हम इसको एज ए प्रोजेक्शन लेते हैं। मतलब हम तो क्या है सिंपल harmonic motion, प्रोजेक्शन किसी की यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की on the any diameter of a circle of reference, किसी भी सर्कल ऑफ रेफरेंस के डायमीटर से। तो इसकी मदद से हम समझेंगे सिंपल हार्मोनिक इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे, तो करेक्टरिस्टिक्स उसके इसी इक्वेशन से पढ़ेंगे। तो देखो सपोज कर लो, कंसीडर कर लेंगे हम इसको सबसे पहले डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे, कंसीडर कर लेंगे एक रेफरेंस ऑफ सर्कल है, ये देखिए, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल क्या मतलब है, डिफाइंड एज द डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस पार्टिकल ने, डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, कितना डिस्टेंस पार्टिकल ने कवर किया उसकी mean position from mean position से, ठीक है, वही हमने कैलकुलेट करना है। तो अगर हम यहाँ से स्टार्ट किया, सपोज कर लो एक्स से हमने स्टार्ट किया, ठीक है, और हमने उसको इनिशियल फेस अभी नहीं दिया, सपोज अभी इनिशियल फेस हमने नहीं दिया, हमने यहाँ से स्टार्ट किया, ओमेगा टी एंगल है, पी तक पहुँच गए, ओके। तो हमें पता है हमने ये थीटा निकालना है, ये वाला थीटा ये कितना कवर किया है इन टर्म्स ऑफ वाई, तो हम ये थीटा ले लेंगे, तो थीटा क्या हो जाएगा, साइन, अगर आप एंगल से देखें सामने वाला परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस यानी कि पी ओ ओ पी, तो O M Y P O क्या है, ओ पी, ये रेडियस है, ये रेडियस मतलब इसका एम्पलीट्यूड मैक्सिमम कितना दूर तक जा सकता है, सारे ये सब, सब तक रेडियस होगा ना, ये सारा, ये मैक्सिमम पॉइंट्स है ना सभी, तो ये सारे रेडियस हैं। तो ये क्या हो गया हमारे पास ए वाई अपॉन ए, तो A equal to Y A sine theta, Y equal to A sine theta, और हम थीटा को लिख सकते हैं omega T A sine omega. तो यहाँ से आई थी equation A sine of omega T, clear है। अगर उसमें इनिशियल फेस हो, ये सेम कोस के लिए भी सेम आएगी, आप देख सकते हो सोल्व करके। अगर उसमें इनिशियल फेस दे दें तो ये जो हम उसने इनिशियल फेस का मतलब है हमने पार्टिकल को स्टार्ट कर दिया ए से, मीन पोजीशन से स्टार्ट नहीं किया किसी भी अलग अलग मीन्स, और वो पीछा कितना पीछे है, फाई नॉट पीछे। अगर वो आगे होता तो प्लस लगा देते हैं, अगर पीछे है कितना omega T minus phi naught, mean position से अगर बात करें तो।
तो omega naught omega t minus phi naught, तो इनिशियल फेज हमने माइनस कर दिया तो तभी भी इक्वेशन सेम आ जाएगी। क्लियर है। अगर देखो अगले केस में, देखो इस केस में तो बताया गया था वो पीछे है फाई नॉट, अगर अगले केस में वो फाई नॉट आगे आ जाए, मीन पोजीशन से कितना आ गया है फाई नॉट आ गया है, तो हम कहेंगे omega t plus phi naught. तो अगले केस में जो इक्वेशन हो जाएगी sine omega t plus phi naught, मतलब इनिशियल फेज जो है वो बहुत इफेक्ट डालता है ऑसिलेशन सिंपल हार्मोनिक मोशंस पर। क्लियर है। तो that is all about simple harmonic motion. Displacement आपको कैलकुलेट करनी आ गई। तो the direction of displacement is always away from the, जो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन है हमेशा सेंटर का जो मीन पोजीशन है उससे अवे होगी, ठीक है ना। अवे भी हो सकती है और टुवर्ड्स भी आ सकती है, दोनों साइड से। क्लियर है। और यहाँ से आप सोल्व भी कर सकते हो मैक्सिमम कब होगी, मैक्सिमम आप यूज़ कर सकते हो ना, y is equal to A sine theta sine omega t. जब ओमेगा टी यहाँ से पार्टिकल यहाँ तक कवर कर लिया तो 90 डिग्री कवर कर लिया उसने, यहाँ पर 90 पुट करके देखें ओमेगा टी को, साइन 90 वन होता है, तो y इक्वल टू ए, मतलब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट मतलब एम्पलीट्यूड आएगा जब साइन कितना होगा 90 डिग्री। तो इसी कारण ये हार्मोनिक फंक्शन को हम इसको प्रोजेक्शन कहते हैं सर्कुलर मोशन की। क्लियर है, समझ आ गई? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Velocity of the particle executing, अब वेलोसिटी निकालते हैं, हमारे पास डिस्प्लेसमेंट आगे वो कोई ईजी है। डिस्प्लेसमेंट कितनी आई, सपोज कर लो मैं इसे इस, उसको इनिशियल फेज दे दिया फाई नॉट, मतलब कि हम उसको अगर हम सर्कल की बात करें हम उसको यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, यहाँ से फाई नॉट हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं और ये कर लो, ये किसी भी पॉइंट पी पे इसकी प्रोजेक्शन है वाई, ठीक है। ये देखो ये बनाया हुआ उन्होंने, क्लियर है। तो हम इसको डायग्राम थ्रू भी समझ सकते हैं और उसको हम अगर डायग्राम थ्रू समझें तो यहाँ पर देखो वेलोसिटी कितनी है, वी है। तो ये वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है, तो इसको कैलकुलेट करने के लिए उन्होंने क्या किया, प्रोजेक्शन दे दी यहाँ पे, तो यहाँ से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और सिंपल आपने क्या करना है, इसको जो वी को अगर हमने निकालना है वेलोसिटी को, तो हमने क्या करना है, पार्टिकल को मान लेते हैं उसकी जो hence reference at P is V is equal to omega A, it is represent by P A, P और ए से डिनोट कर रहे हैं वी को, वेलोसिटी को, ठीक है। तो वी क्या होगी, P B omega A cos omega t. अब क्या किया उन्होंने, इस इक्वेशन को जो है डेरिवेट कर दिया, डेरिवेशन कर दो ना, डिस्प्लेसमेंट मतलब कि d y by d t कर दो। अगर आप d y by d t करोगे तो क्या आ जाएगा, एक कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, साइन का derivation cos omega t plus phi, तो अंदर बचा है ओमेगा टी, ओमेगा टी का डेरिवेशन ओमेगा, तो यहाँ पर ओमेगा बाहर आ गया। तो अगर हम बात करें वेलोसिटी हमारे पास आ गई ये, और ओमेगा एक कॉमन निकालो, हम यहाँ पर फार्मूला लगा सकते हैं उसका sine cos square plus sine square theta that is equal to one. यहाँ से हम लिख सकते हैं cos equal to one minus sine square theta The under root, ठीक है। यहाँ से ये फार्मूला हमने यूज़ कर लिया। और यहाँ पर हमने प्रोजेक्शन देखी, अगर वेलोसिटी की प्रोजेक्शन देखी ये है, ये छोटी सी, और अगर हमने इसकी देखो साइन स्केयर, साइन स्केयर निकाला ना यहाँ पर उन्होंने ओमेगा टी प्लस फाइव, इसको हम लिख सकते हैं Y square upon A square, हमने यूज़ किया है यहाँ पर वाई स्केयर, हमने ए स्केयर, यहाँ से हम कर सकते हैं, तो इक्वेशन निकाल सकते हैं। तो हमें पुट कर सकते हैं मीन पोजीशन पे, अगर पुट करके देख लो इस इक्वेशन में वाई ज़ीरो होगा, अगर वाई ज़ीरो होगा मीन पोजीशन पे, मीन पोजीशन मतलब थीटा वहाँ पर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम आएगा हमारे पास, जो मीन वेलोसिटी आएगी ओमेगा ए आएगी। आप देख सकते हो जब भी पेंडुलम को मूव करते हो तो अगर वो मीन पोजीशन पे आता तो रुकता नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम वेलोसिटी उसकी कहाँ होती है, मीन पोजीशन पे होती है। क्लियर है। फिर यहाँ से दूसरी साइड जाता है तो यहाँ पर मैक्सिमम वेलोसिटी आ जाएगी। एक्सट्रीम पोजीशन पे वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए, तो वहाँ पर वाई की वैल्यू पुट करके देख लो आप, ए पुट करके देखोगे, ठीक है ना, तो वेलोसिटी में तो we value क्या आ जाएगी, ज़ीरो। <clears throat> ठीक है। तो at extreme position y equal to A and v equal to zero, तो वहाँ पर आ जाएगी हमारे पास मिनिमम वैल्यू। यहाँ पर पुट की है उन्होंने वैल्यू, यहाँ पर अगर ए स्क्वायर पुट करेंगे तो A square minus A square zero हो जाएगा, that is a velocity. Clear है। The maximum value velocity is called velocity amplitude, मतलब मैक्सिमम वैल्यू जो वहाँ पर होगी उसे कहेंगे हम, वहाँ पर उसका मैक्सिमम वेलोसिटी एम्पलीट्यूड है, ठीक है। और जो वेलोसिटी होगी या तो either, either towards the mean position हो सकती है या फिर away from the mean position. Acceleration क्या हो जाएगी, अगर हम वेलोसिटी को भी आगे डिफरेंशिएशन कर दें, ठीक है ना, वेलोसिटी को अगर हम करेंगे तो आगे कॉज का डिफरेंशिएशन we क्या था हमारे पास, वी था हमारे पास that is omega A sine omega cos omega t plus phi naught, उसको दोबारा डेरिवेट किया, हमारे पास आया माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई। अब इस, इसकी वैल्यू को हमने वाई का हुआ है ना, इसकी वैल्यू को sine omega t plus phi अभी हम पढ़ के आए हैं माइनस, तो हमेशा याद रखना है जो एक्सेलरेशन होती है वो मिनिमम कब होगी, जब मीन पोजीशन पे, ठीक है ना, कम हो जाएगी, फिर जाएगी बढ़ेगी एक्सट्रीम पोजीशन पे, सबसे ज़्यादा एक्सेलरेशन होगी। कौन सी एक्सेलरेशन करी है, toward the earth, earth accelerate कर रही है तभी तो यहाँ पर एक्सेलरेशन होगी, तभी तो वो बॉडी रुकेगी ना यहाँ पे मीन पोजीशन पे, इसी कारण यहाँ पर सबसे ज़्यादा लगती है एक्सेलरेशन। और ये याद रखना है कि जो एक्सेलरेशन होती है वो हमेशा अगर कोई भी वेट।
हम्म, तो हम ये सीखा कि एक्सेलरेशन हमेशा प्रोपोर्शनल आई है डिस्प्लेसमेंट के, मतलब कि a is equal to minus omega square y. तो कोई भी इक्वेशन अगर ऐसी आती है, अगर एक्सेलरेशन हमेशा डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनल आती है माइनस में, क्योंकि ऑपोजिट चलती है डिस्प्लेसमेंट के, तो हम कह सकते हैं जो वो मोशन है वो सिंपल harmonic motion है। ये वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ध्यान रखना है। A particle to be executing estimate जो if velocity, if acceleration at any instance किसके प्रोपोर्शनल हो, directly proportional to displacement from the mean position and always directed towards the mean position. Clear है, इम्पोर्ट समझ आ गई ये बात। तो ये आपको ध्यान रखना। टाइम पीरियड निकालने के लिए क्या होता है, हमें पता है एक्सेलरेशन इसके इक्वल है, तो ओमेगा यहाँ से निकाल लेंगे, ओमेगा क्या आ जाएगा रूट ए अपॉन वाई, ठीक है। टाइम पीरियड क्या होता है किसी भी चीज़ का, two pi by omega, angular frequency, तो यहाँ जाएगा two pi root y upon A, यानी कि टू डिस्प्लेसमेंट अपॉन एक्सेलरेशन। ये टाइम पीरियड आ गया। एस एच एम में फ्रिक्वेंसी निकाल सकते हैं, वन बाई टी कर दो इसका ऑपोजिट, यहाँ पर हमारे पास फ्रिक्वेंसी आ जाएगी। क्लियर है, समझ आ गए। तो ये सेम जो था ये ग्राफिकली इसको समझाया गया, ये देखो ग्राफ के थ्रू, जब पार्टिकल यहाँ पर ओ पे था, यहाँ पर सबसे मैक्सिमम मीन पोजीशन पे था, यहाँ पर ज़ीरो पे था, ठीक है, यहाँ पर सभी वैल्यू ज़ीरो से ले लो, ठीक है। यहाँ देखो, अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं, हमारे पास डिस्प्लेसमेंट कितनी है, A sine omega T, two pi T by omega को लिख सकते हैं ना, two pi by T, clear है, ये लिख सकते हैं। तो ऐसे सब में टू पाई बाई टी सबने वैल्यू पुट कर दी। यहाँ पर देखो, तो एट टी ज़ीरो, जब टाइम टी ज़ीरो था, डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो, ये देखो ग्राफिकली ये डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर ज़ीरो, ठीक है, ओके। जब हमारे पास टी ज़ीरो था, डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो, वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, वेलोसिटी वहाँ पर मैक्सिमम है, ठीक है, कितनी, ओमेगा ए, एक्सेलरेशन ज़ीरो, उस पर कोई एक्सेलरेशन नहीं लग रही क्योंकि वहाँ पर बिल्कुल एक्सेलरेशन ज़ीरो हो गई है। Okay, so T T by four हुआ जब, टी बाई फोर देखो, ये देखो टी बाई फोर, ये रहा टी बाई फोर, यहाँ तक टी बाई फोर हुआ जब, ठीक है, वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पर टी बाई फोर, ये यहाँ पे सिर्फ टी की वैल्यू पुट करनी है हमने सब में, टी की value T by four, T की वैल्यू ज़ीरो, तो हम उसको ग्राफ से ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर ज़ीरो था, ठीक है, जब भी टी बाई फोर हुआ, यहाँ पर टी बाई फोर देखो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट आ गई ए, क्लियर है। यहाँ पर वेलोसिटी ज़ीरो है क्योंकि मैक्सिमम पॉइंट पे जाके, एक्सट्रीम पोजीशन पे जाके, जब T by four displacement extreme position पे पहुँच गया, वहाँ पर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम वेलोसिटी ज़ीरो, रुक गई बॉडी, और वहाँ पर एक्सेलरेशन बहुत मैक्सिमम है, क्यों? क्योंकि उसको अर्थ अपनी तरफ खींच रही है, नीचे मीन पोजीशन अपनी तरफ खींच रहा है, तो वहाँ पर मैक्सिमम एक्सेलरेशन, ठीक है। अब आगे देखते हैं, Two T by four, two T by four मतलब T by two, two T by four मतलब टी बाई टू। हम यहाँ पर फिर देखेंगे, यहाँ पर सेम केस, यहाँ पर फिर ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, फिर नेगेटिव में जाएगा साइकिल, देखो माइनस ए आएगा, फिर फोर टी बाई फोर यानी कि टू टी, यहाँ की यानी कि जब टाइम पीरियड टी यहाँ पर हो गया टी बाई टू यानी कि टू टी बाई फोर, यहाँ पर थ्री टी बाई फोर, यहाँ पर फिर नेगेटिव ए आ जाएगा, यहाँ पर ए आ जाएगा। तो एक साइकिल कंप्लीट करने का ग्राफ हमारे पास ये रहा। अगर हम कोस से डिफाइन कर सकते हैं, कोस का ये होगा, क्लियर है। So this is all about कि हम अगर हम एक्सेलरेशन का, ये वेलोसिटी का बनाया, सॉरी ये डिस्प्लेसमेंट का था ग्राफ, ये वेलोसिटी का बनाया उन्होंने, ये एक्सेलरेशन का। एक्सेलरेशन भी सेम डिस्प्लेसमेंट जैसे चल रही है, ठीक है, और वेलोसिटी, वेलोसिटी थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। ये मीन पोजीशन पे, अ, सबसे ज़्यादा हो जाती है और एक्सट्रीम पोजीशन पे, जब एक्सट्रीम पोजीशन थी टी बाई फोर पे, वहाँ पर ज़ीरो हो जाती है। That is a graph of velocity, acceleration and displacement, clear है। अब एनर्जी की बात कर लेते हैं, तो आपको पता है दो तरह की एनर्जीज होती हैं, जैसे पोटेंशियल एनर्जी और एक काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। तो जो पोटेंशियल एनर्जी है वो किसके कारण हो रही है, उसकी डिस्प्लेसमेंट के कारण। यहाँ से बॉडी यहाँ पर एक्सट्रीम पे गई, कितनी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर उसने स्टोर की उतनी ही उसे रिलीज़ करनी पड़ेगी in terms of kinetic energy, ठीक है। तो वो kinetic energy in terms of velocity हमें मिलती है। तो हमें पता है डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, A sine omega T, velocity क्या हो जाती है, उसका डेरिवेशन कर दिया, एक्सेलरेशन इसका डेरिवेशन कर दिया। अब हमें पता है फोर्स कितनी लग रही है, नेगेटिव साइन का मतलब है उसकी ऑपोजिट फोर्स लग रही है। फोर्स होती है mass into acceleration, mass acceleration कितना ओमेगा स्क्वायर वाई, अभी पढ़ के आए हैं माइनस में, ठीक है। तो लेट कर लो small amount of work done किया हमने, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट किया उसको, माइनस ऑपोजिट साइन प्लस हो जाएगा, के वाई डी वाई आ गया, क्लियर है। अब पार्टिकल को मूव किया कहाँ से, ज़ीरो से किसी भी मीन पोजीशन तक, वाई तक, एक्सट्रीम पोजीशन तक सॉरी। तो यहाँ से उसको डिफ्रेंशिएशन कर दिया, energy I half K Y square, Y की वैल्यू हमें पता है क्या होती है, that is sine omega T into A, तो उसको वैल्यू पुट करी half M square M omega square A square sine square omega T. That is a potential energy stored in the body. Kinetic energy भी ऐसे निकालेंगे, हाफ एम वी स्क्वायर होता है काइनेटिक एनर्जी, वी हमें पता है वेलोसिटी की वैल्यू हमें सोल्व की है ऊपर, वहाँ वैल्यू पुट करेंगे और इसको हम थोड़ा सा चेंजेस करेंगे, क्योंकि हम साइन स्क्वायर को लिख सकते हैं Y square upon A square, यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास जो kinetic energy I that is half M omega square A square minus Y square, और टोटल काइनेटिक एनर्जी हमारे पास आई, टोटल मैकेनिकल एनर्जी ये हो जाएगी दोनों का सम, दोनों का सम किया half K A square half M omega square A square. So this is very important for numericals, clear है। या इसको हम चेंजेस कर सकते हैं, जैसे ओमेगा की value two pi nu in terms of frequency लिख सकते हैं, तो ये इसके हम ये वैल्यू पुट कर सकते हैं, क्लियर है। तो इसको हम सब ग्राफिकली समझते हैं। जब पार्टिकल टाइम टी ज़ीरो है तो एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो है उसके पास, मीन पोजीशन पे बात कर रहे हैं, बट उस पर मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी तो होगी क्योंकि बॉडी मूव कर रही है तो यहाँ पर रुकेगी नहीं, पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी। देखो वही सॉल्व हो रहा है यहाँ से, टाइम टी ज़ीरो पे potential energy zero, kinetic energy maximum, तो total energy half M square omega square सिर्फ काइनेटिक एनर्जी कारण हो रहा है। तो हम देखते हैं इसको ग्राफ थ्रू कि जो भी मीन पोजीशन है ऊपर दिखाई गई इन्होंने पोटेंशियल एनर्जी, ये डॉटेड वाली, और काइनेटिक एनर्जी सॉलिड वाली। मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम अभी देखा और पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो, ये ग्राफ हो गया, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे next time T by four पे पोटेंशियल एनर्जी मीन पे क्या हो जाएगी, अगले केस में मीन पे जो अब हम एक्सट्रीम पे जाएंगे तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, मिनिमम हो जाएगी, देखो ना माइनस ए हो जाएगी, वहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी है ए हो जाएगी। सो इसको हम ग्राफिकली भी ऐसे समझ सकते हैं, क्लियर है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे लाइव में पूछ सकते हैं इसके बारे में, क्लियर है। तो ये हमने इतना ही करना है इसको एनर्जी में, ठीक है। एनर्जी वाला जो कॉन्स्ट कंसेप्ट है, एवरेज वाला कॉन्सेप्ट नहीं हमने पढ़ना, एवरेज काइनेटिक एनर्जी वाला नहीं हमने करना, हमने सिर्फ एनर्जी तक करना है। क्लियर है स्टूडेंट्स। तो आज आप इतना स्टडी कीजिएगा, इसके क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा। Thank you.